दोस्तों, ये video blockbuster film maker Bollywood के मशहूर निर्माता Sashadhar Mukherjee को एक विनम्र स्मरणांजलि है। Sashadhar Mukherjee का जन्म 29 सितंबर 1909 को हुआ। शशधर ने अपने करियर के शुरुआत भारतीय सिनेमा के इतिहास के सबसे पुराने फिल्म स्टूडियो बॉम्बे टॉकीज से की। 1940 में बॉम्बे टॉकीज के ओनर हिमांशु राय के निधन के बाद बॉम्बे टॉकीज के संचालन में उनकी पत्नी देविका रानी की पूरी मदद किए थे Sashadhar Mukherjee. इसके उपरांत 1943 में राय बहादुर चुन्नीलाल, जो मशहूर संगीतकार मदन मोहन जी के पिताजी है, उसके साथ अशोक कुमार और ज्ञान मुखर्जी को लेकर Sashadhar Mukherjee ने Filmistan Studio की स्थापना की। इस स्टूडियो ने पहली फिल्म प्रोड्यूस की चल चल रे नौजवां, जिसके मुख्य कलाकार थे अशोक कुमार और नसीम बानो। लिखा था शहादत हुसैन मोंटो का और निर्देशन था ज्ञान मुखर्जी का, और इस फिल्म के संगीतकार थे गुलाम हैदर और रफ़ीक गजनवी साहब। इस स्टूडियो ने कई यादगार फिल्मों का निर्माण किया, जैसे अनारकली, नागिन, तुमसा नहीं देखा, मुनीम जी और पेइंग गेस्ट। देवानंद और shammi kapoor जैसे कलाकारों को यही स्टूडियो से पहचान मिला। इसी स्टूडियो ने उन्हें ब्रेक दिया। बाद में Sashadhar Mukherjee के बेटे joy mukherjee, देव मुखर्जी और सोमू मुखर्जी ने स्टूडियो का कार्यभार संभाला। इसके बाद 1950 में Sashadhar Mukherjee ने स्वतंत्र रूप से खुद का स्टूडियो फिल्मालय का स्थापना किया। उन्होंने अपने करियर में ना ही सिर्फ बेहतरीन फिल्में बनाई, बल्कि उन्होंने कई लोगों को भी फिल्म इंडस्ट्री से जोड़ा। अशोक कुमार बॉम्बे टॉकीज से Sashadhar Mukherjee के माध्यम से ही जुड़े थे। Sashadhar Mukherjee अपने बेटे joy mukherjee को हिंदी सिनेमा में बतौर अभिनेता नए चेहरे के साथ लॉन्च करना चाहते थे। इसी दौरान साधना शिवदासानी ने सिंधी फिल्म अवाना में काम किए थे और उनकी फोटो एक फिल्म मैगजीन में छपी थी। Sashadhar Mukherjee ने मैगजीन की वो फोटो देखी और साधना को अपने फिल्म लव इन शिमला में कास्ट कर लिया। फिल्म के निर्देशक आर के नैयर ने इस फिल्म में साधना का ऐसा लुक चाहते थे जो पहले हिंदी सिनेमा में कभी ना देखा गया हो, और इसलिए उन्होंने इसे लेकर काफ़ी एक्सपेरिमेंट किए थे। इसी दौरान हॉलीवुड के मशहूर अदाकारा ऑड्रे हेपबर्न की फिल्म रिलीज हुई थी। फिल्म में ऑड्रे का हेयर स्टाइल आर के नैयर को बहुत पसंद आया और फिर नैयर साहब ने नए नवेली साधना को इसी हेयर कट के साथ सिनेमा स्क्रीन पर उतारा।
उनका आइडिया काम कर गया और ये हेयर स्टाइल साधना कट नाम से लोकप्रिय हुआ। Love in Shimla super duper hit रही। इस फिल्म से साधना शिवदासानी को खूब शोहरत मिली और वो रातों रात स्टार बन गई। Sashadhar Mukherjee द्वारा निर्मित फिल्म जागृति, जो कि उन्नीस सौ चौवन में सत्येन बोस के निर्देशन में बनी थी, इसे फिल्म फेयर बेस्ट फिल्म के अवार्ड से नवाजा गया था 1956 को। इसके अलावा Sashadhar Mukherjee द्वारा निर्मित कुछ प्रमुख फिल्मों का नाम है 1955 में सुबोध मुखर्जी निर्देशित देवानंद अभिनीत मुनीम जी, उन्नीस सौ सत्तावन में नासिर हुसैन निर्देशित और shammi kapoor आशा पारेख अभिनीत तुमसा नहीं देखा, 1957 में देवानंद अभिनीत और सुबोध मुखर्जी निर्देशित फिल्म पेइंग गेस्ट, 1959 में shammi kapoor अभिनीत और नासिर हुसैन निर्देशित दिल दे के देखो, 1960 में joy mukherjee और साधना अभिनीत आर के नैयर साहब द्वारा निर्देशित लव इन शिमला, 1962 में joy mukherjee साधना अभिनीत एक मुसाफिर एक हसीना और फिर 1964 में दिलीप कुमार साहब अभिनीत राम मुखर्जी निर्देशित सुपरहिट फिल्म लीडर। Sashadhar Mukherjee का विवाह अशोक कुमार, अनूप कुमार व kishore kumar की एक लौती बहन रानी देवी से हुआ। Sashadhar Mukherjee के बेटे सोमू मुखर्जी ने अभिनेत्री तनुजा से शादी की। उनकी दो बेटियां हैं, काजोल और तनिषा। काजोल एक जाने माने फिल्म एक्ट्रेस है जिसकी शादी Ajay Devgn से हुई। वहीं Sashadhar Mukherjee के पोते अयन मुखर्जी हिंदी फिल्मों के मशहूर निर्देशक हैं। इस तरह मुखर्जी के पूरे परिवार ने Bollywood में अपना योगदान दिया, जिसकी तुलना Bollywood में सिर्फ कपूर खानदान के साथ ही हो सकती है। निर्माता Sashadhar Mukherjee को साल उन्नीस सौ सड़सठ में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया। थर्ड नवंबर 1990 को Sashadhar Mukherjee हमें छोड़कर परलोक सुधार गए।